प्यारे बच्चों G H success Hindi classes में आप सबका स्वागत है। बच्चों, Soordas का पद हम लोग पढ़ रहे हैं। अब हम लोग पढ़ते हैं आगे का पद। निर्गुण कौन देश को वासी, मधुकर के समझाए सौह दे बूझत साच ना हासी। इस पद को पढ़ते हैं। इस पद को पढ़ने से पहले इसके बारे में जान लेते हैं, इसमें Soordas जी ने क्या बतलाया है। इसमें Soordas ने बत, Soordas जी ने बताया है कि उद्धव मथुरा से ब्रज आते हैं। मथुरा यानी कि जहाँ श्री कृष्ण रहते हैं वहां से ये ब्रज आते हैं गोपियों के पास और गोपियों को उपदेश देते हैं। किसका उपदेश देते हैं? निर्गुण ब्रह्मा का उपदेश देते हैं। जबकि गोपियां पहले से साकार ब्रह्मा की उपासक होती हैं, उपासना यानी उपासना करने वाली। तो साकार ब्रह्मा को मतलब श्री कृष्ण की उपासक होती हैं। और जब उद्धव उपदेश देते हैं तो उद्धव की बातों को वो गंभीर गंभीरता पूर्वक सुनती भी नहीं है और उद्धव द्वारा बताए गए निर्गुण ब्रह्मा का उपहास करती हैं। उपहास यानी मतलब मजाक उड़ाती हैं। तो देखते हैं इस पद में कैसे गोपियां क्या क्या तर्क करती हैं उद्धव से। निर्गुण निर्गुण कौन देश को वासी, मधुकर कही समझाई सौह दे बूझत साच ना हासी। निर्गुण माने निर्गुण ब्रह्मा, कौन देश का वासी, वासी माने निवासी, मधुकर माने होता भंवरा यानी भ्रमर। इसको हम इस पहले लगा लेंगे। अब गो, गोपियां उद्धव को निर्गुण ब्रह्मा को भंवरे के माध्यम से निर्गुण ब्रह्मा को उपहास करती हैं। कैसे देखिएगा। मधुकर माने भ्रमर यानी भंवरा, इसको हम लोग पहले लगा लेते हैं। हे भ्रमर, देखिए सुनिए, गोपियां कहती हैं कि हे भ्रमर, मधुकर माने भ्रमर, हे भ्रमर निर्गुण कौन देश को वासी, निर्गुण ब्रह्मा, निर्गुण माने निर्गुण ब्रह्मा किस देश का निवासी है। मधुकर कई समझाई सौह दे बूझत सांच न हासी। सांच माने सच, सच, सच सच, बूझत माने पूछती, पूछना, बूझत माने पूछना मतलब पूछती हैं, सांच माने सच माने सच सच, हासी माने हंसी मजाक, सौ माने यहाँ पे शपथ यानी कसम। अब देखिएगा क्या कह रही हैं, सौह दे, गोपियां कह रही हैं मैं अपनी सौगंध देकर पूछत पूछती हूँ, सांच सच सच पूछती हूँ। गोपियां क्या कहती हैं, हम अपनी सौगंध देकर आपसे सच सच पूछती हूँ, ना हंसी हंसी मजाक नहीं कर रही हूँ, कई समझाए हमको अच्छी तरीके से समझाकर बता दो।
को है जनक, क्या कह रही हैं गोपियां? को है जनक मतलब तुम्हारे निर्गुण ब्रह्मा का जनक यानी पिता, तुम्हारे निर्गुण ब्रह्मा का पिता कौन है? कौन है जननी? जननी माने माता, माता कौन है? कौन नारी, को दासी। नारी माने यहाँ पत्नी से तात्पर्य है, लेकिन नारी माने स्त्री होता है, लेकिन यहाँ पत्नी मतलब कौन नार कौन दासी, स्त्री और दासी कौन है, ठीक है। कैसो वरन, उसका वर, वरन माने वर्ण यानी रंग, वरन माने वर्ण, कहते हैं ना ये श्वेत वर्ण के हैं, ये अश्वेत हैं, इस तरीके से वर्ण माने रंग होता है। क्या होता है बच्चों? रंग। यहाँ पे कैसो वरन, उसका रंग कैसा है, वेश है कैसो, उसका वेशभूषा कैसा है, कि रस में अभिलाषी, किस रस में उसकी रुचि है, कि रस में अभिलाषी, अभिलाषी माने रुचि, किस रस में उसकी रुचि है। पावे पावेगो पुण्य कियो आपने ज़ोर करेगो गासी। यहाँ गोपियां कह रही हैं जो मैं बात आपसे पूछ रही हूँ अगर उसमें यदि तुम कपट करते, जो रे करेगो गासी, मैं जितनी भी बातें पूछ रही हूँ यदि उसमें से उसको बताने में जो रे करेगो, यदि उन बातों को बताने में जो रे करेगो गासी, गासी माने कपट, कपट करोगे, उन सब बातों को बताने में यदि तुम कपट करोगे, पाओगे पुण्य कियो आपने, अपने किए का, पाओगे माने फल स्वयं पा जाओगे, अपने किए का फल स्वयं पा जाओगे। सुनत मौन हुए रहो बावरे सूर सबे मत नासी। अब देखिए आगे क्या कहा है, Soordas जी कहते हैं गोपियों के ऐसे प्रश्नों को सुनकर, Soordas जी कहते हैं गोपियों के ऐसे प्रश्नों को सुनकर उद्धव सुनत मौन हुए रहो बावरे, ऐसे प्रश्नों को सुनत माने सुनकर, गोपियों के ऐसे तर्कपूर्ण प्रश्नों को सुनकर या ऐसे प्रश्नों को सुनकर मौन हुए रहो बावरे, उद्धव मौन हुए, उद्धव मौन हो जाते हैं, रहो बावले, बावले की तरह मौन हो जाते हैं। लेकिन बच्चों इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि उद्धव ठगे से रह जाते हैं, ठगे से रह जाते हैं। तो आगे देखते हैं सूर सबय मत नासी, और गोपियों के तर्कपूर्ण प्रश्नों के आगे सबय मत, मत माने विवेक यानी बुद्धि, उद्धव का सभी विवेक नष्ट हो जाता, नासी माने नष्ट होना, उद्धव के सभी विवेक नष्ट हो जाते हैं। फिर से इस लाइन को क्लियर जान लेना। सुनत मौन हुए रहो बावरे, Soordas जी कहते हैं गोपियों के ऐसे तर्कपूर्ण प्रश्नों को सुन करके मौन हुए रहो बावरे, उद्धव बावला होकर मौन हो जाते हैं। मतलब इसको ऐसे लिख देना बेटा कि उद्धव ठगे से रह जाते हैं, उद्धव ठगे से रह जाते हैं, मौन हुए रह उद्धव ठगे से रह जाते हैं। गोपियों के ऐसे तर्कपूर्ण प्रश्नों को सुनकर उद्धव ठगे से रह जाते हैं। सूर सबय मतनासी, सबय मतनासी और उद्धव के सभी मत यानी विवेक नष्ट हो जाते हैं, यानी कि समाप्त हो जाते हैं। उद्धव के सभी मत नष्ट हो जाते हैं, यानी सभी विवेक नष्ट हो जाते हैं। ओके बच्चों, इसके आगे अब काव्यगत सौंदर्य, काव्यगत सौंदर्य जैसे भाषा ब्रज है, रस इसमें वियोग श्रृंगार है और अलंकार आप, अलंकार इसमें मानवीकरण है। बच्चों मानवीकरण अलंकार है, इसलिए कि इसमें जो भ्रमर है इसको एक मानव की तरह बात किया जा रहा है। जैसे भ्रमो, भ्रमर से जैसे गोपियां प्रश्न करते हैं ना कि तुम किस देश के निवासी हो, तो इसलिए जहाँ मानवीकरण हो गया। जब मानव के अलावा किसी जीव से बात होता है मानव की तरह, तो वहां मानवीकरण हो जाता है बच्चों। अन्योक्त अलंकार है क्योंकि यहाँ पे देखिए गोपियां भौरे के माध्यम से अन्य उक्तियों के माध्यम से निर्गुण ब्रह्मा के बारे में कटाक्ष करती हैं, तो इसलिए अन्योक्त अलंकार भी यहाँ पे हो जाएगा। ओके बच्चों, ये आज का, अब अगले वीडियो में।